दोस्तों आज हम आपको full modular kitchen making process दिखाएंगे फुल डिटेल के साथ। जो भी जानकारी दोस्तों आपको step by step full detail के साथ देखने को मिलेगा। ये जो किचन है दोस्तों हमारा एक्रेलिक सीट फिनिशिंग में बन रहा है, क्योंकि आजकल का जो डिमांड है वो एक्रेलिक सीट मॉडल किचन का है। तो सबसे पहले दोस्तों क्या करेंगे, हम यहाँ पे बॉक्सेस बनाएंगे, क्योंकि किचन बनाने से पहले सबसे पहले बॉक्स बनाना पड़ता है, क्योंकि जो ओवरहेड होता है वो बॉक्स बनता है, लॉफ्ट वाला भी बॉक्स बनता है। तो ये जो बॉक्स दोस्तों देख रहे हैं आप, ये हमारा ओवरहेड बॉक्स का है। तो इसमें सबसे पहले क्या करेंगे दोस्तों, हम खीले की मदद से एक एक पार्टी को जोड़ लेंगे और यहाँ पे बॉक्स के अंदर आप देखेंगे तो लाइटिंग का भी ग्रूमिंग है। यहाँ पे दोस्तों जो हम खीले लगा रहे हैं वो सत्रह नंबर सवा इंच का खीला है, क्योंकि इतना पतला खीला क्यों लगा रहे हैं दोस्तों, हम इसके ऊपर पहले खीले लगाने के बाद क्या करेंगे, इसमें स्क्रू फिटिंग करेंगे ताकि जो हमारा बॉक्स है वो काफ़ी मजबूत हो जाए। तो यहाँ पे देखेंगे दोस्तों खीले लगाने का काम कंप्लीट हो चुका है। अब हमें क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पे वन एट बिट से क्या करेंगे, इसमें होल लगा देंगे और होल लगाने के बाद इसमें स्क्रू टाइट करेंगे, क्योंकि जो नीचे वाला पार्टी है ना दोस्तों वो क्या है, एच डी एम आर का सीट है। क्योंकि अगर एच डी एम आर के सीट में आप डायरेक्ट स्क्रू फिटिंग करेंगे तो होता ये है एच डी एम आर का सीट फटने लगता है। इसके लिए आप कोशिश ये कीजिए, स्क्रू जब भी फिटिंग कीजिए तो होल लगा दीजिए और होल लगाने के बाद ही आप स्क्रू फिटिंग करेंगे। नीचे की तरफ आप देखेंगे तो ग्रीन ग्रीन दिख रहा होगा, एच डी एम आर का सीट है। तो यहाँ पे भी आपको धार के ऊपर मतलब ग्रूव दिख रहा होगा, क्योंकि ओवर हेड बॉक्स में मतलब एज हंडी लगाया जाता है। तो यहाँ पे देखेंगे दोस्तों हमारा बॉक्स स्क्वायर साइज में बन चुका है और इसमें हम बैक पैनल फिक्सिंग करेंगे। तो दोस्तों बैक पैनल फिक्सिंग करने के लिए यहाँ पे देखेंगे हमने इसके ऊपर भी मतलब खांचा टाइप बनाया हुआ है, क्योंकि साइड साइड में हमारा कलर वाला लेमिनेट है यहाँ पे आप देखेंगे, और उसके अंदर इस तरह से हमारा ये बैक है, अंदर अंदर कुछ इस तरह से दोस्तों बैक है। शायद आप इस तरह से बनाते होंगे, नहीं बता बनाते होंगे मुझे नहीं पता है, लेकिन मैं इसी तरह से बनाता हूँ, क्योंकि जो हमारा बाहर का लेमिनेट है कुछ इस तरह से लगा देंगे तो बाद में लगाने का चांस नहीं रहता है। तो यहाँ पर देखेंगे दोस्तों बैक पैनल को कुछ इस तरह से रखने के बाद हम क्या करेंगे, इसमें सत्रह नंबर एक इंच का खीला लेंगे और खीले को अच्छी तरीके से चारों तरफ ठोक देंगे। खीले ठोकने के बाद उससे इसमें भी स्क्रू फिटिंग करना है, क्योंकि स्क्रू फिटिंग नहीं करेंगे तो अपना बैक मजबूत नहीं होगा। तो उसके लिए भी हम दोस्तों क्या करेंगे, जगह जगह इसमें होल लगा देंगे सेम बीट से, जैसे हमने पहले लगाया अभी भी इसी इसी तरह से इसी बीट में भी लगा देंगे। तो उसमें होगा ये जो हमारा मतलब एच डी एम आर, क्योंकि मैंने जैसे पहले बता अभी बता रहा हूँ, ये जो भी सीट है एच डी एम आर, क्योंकि इसके ऊपर एक्रेलिक सीट पेस्टिंग हुआ है, क्योंकि दोस्तों कभी भी acrylic sheet paste H D M R में ही करना चाहिए, प्लाईवुड में करेंगे तो लहर दिखता है। और उसके बाद यहाँ पे देखेंगे ये हम फिक्सिंग जो स्क्रू है तीस एम एम का स्क्रू है, इसको फिक्स कर देते हैं। साइड साइड में मतलब प्लाईवुड भी है, जहाँ पे हमारा एक्रेलिक सीट नहीं है वहाँ प्लाईवुड है, जहाँ पे एक्रेलिक सीट है वो हमारा एच डी एम आर है। बाकी यहाँ पे देखेंगे सेम तरीके से हमने इतने सारे बॉक्सेस बना लिए हैं। सभी सभी बॉक्स दोस्तों फिटिंग करेंगे। बॉक्स फिटिंग करने के लिए हम सबसे पहले दोस्तों क्या करेंगे, लेवल पाइप का मार्किंग निकाल लेंगे, क्योंकि बॉक्स फिटिंग करने के लिए सबसे पहले आपको लेवल पाइप का मार्किंग निकालना बहुत ज़रूरी होता है। अब जब लेवल पाइप का मार्किंग निकाल लेंगे और उस हिसाब से दोस्तों बॉक्स को फिटिंग करेंगे तो आपका जो बॉक्स है वो कभी भी आउट नहीं होगा। बाकी दोस्तों यहाँ पे एल शेप में हमारा बॉक्स ओवरहेड का मतलब लॉफ्ट वाला बॉक्स आने वाला है। तो बॉक्स फिटिंग करने के लिए क्या करेंगे दोस्तों, बॉक्स के अंदर होल लगा लेंगे, तो उससे होगा ये जो ये हमारा होल होगा उस वही होल को हम दीवार पर मार्किंग कर देंगे और उसके बाद होल लगा के हम बॉक्स को फिटिंग करेंगे।
तो जो हमने दोस्तों लेवल पाइप का मार्किंग किया था, उसी से, उसी के हिसाब से यहाँ पे नीचे की तरफ देखेंगे हमने एक पट्टा फिट किया हुआ है और पट्टे के ऊपर ही हम बॉक्स को रख देंगे और उसके बाद जो हमने होल किया हुआ है उसके, उसमें हम होल का मार्किंग कर देंगे तो हमको दीवार में होल का मार्किंग मिल जाएगा। इस तरह से पट्टा फिट करने से ये होता है जो आपका बॉक्स है ऊपर नीचे नहीं होगा, क्योंकि आप एक बार रखेंगे ऊपर होगा हिल जाएगा। तो उस सबसे आप क्या कीजिए, एक अच्छा से इस तरह से पट्टा फिट कर दीजिए। आप लेवल का मार्क, लेवल पाइप का मार्किंग करने के बाद उसके ऊपर बॉक्स रख देंगे तो हिलेगा नहीं, आपका मार्किंग आउट नहीं होगा। बाकी दोस्तों बॉक्स को नीचे उतारने के बाद हैमर मशीन से दीवार में होल लगा देंगे, जितना भी सारा हमने होल का मार्किंग किया दोस्तों इसमें हमने, और यहाँ पे देखेंगे लकड़ी का गट्टी है और लकड़ी का गट्टी इसमें होल में डाल देंगे। इसमें हमने टोटल आठ होल लगाया हुआ है, क्योंकि दोस्तों जो लॉफ्ट वाला बॉक्स है उसमें काफ़ी सारा सामान रखा जाता है और ऊपर भी रहता है। तो आप कोशिश ये कीजिए स्क्रू थोड़ा ज़्यादा लगाइए, क्योंकि कितना भी वेट रखेंगे तो गिरेगा नहीं, तो आपका काम एकदम अच्छा हो जाएगा। बाकी गिट्टी लगाने के बाद क्या करेंगे, जो गिट्टी है उसमें इस तरह से गुम्मा से मार्किंग कर देंगे तो होगा ये हमारा जो स्क्रू है सही जगह पर जाके बैठ जाएगा, तो होल आउट हमारा नहीं होगा। बाकी उसके बाद क्या करना है, आपको बॉक्स को उसकी जगह पर रख लेना है और सही जगह पर सेट कर लेना है, और सेट करने के बाद आपको स्क्रू को इसमें टाइट कर लेना है। यहाँ पे देखेंगे ये सभी मतलब जितने सारे होल हैं हम सभी में स्क्रू टाइट करेंगे एक एक करके, उसके बाद इसमें वो लंबा भी चेक करेंगे। तो इसको दोस्तों आप जब फिटिंग करते हैं तो कोशिश, आप जब वो लेवल पाइप चेक कर लेंगे तो आपको साइड से वो लंबे की ज़रूरत तो रहे रहेगी नहीं, खाली आपको सामने से वो लंबा देखना रहेगा। तो सामने से वो लंबा चेक कर लीजिए। अगर नीचे से बाहर आने के लिए बोल रहा है तब तो ठीक है, पट्टा जब निकाल देंगे नीचे वाला तब नीचे से फांसी लगा कर देंगे। अगर ऊपर से बाहर आने के लिए बोल रहा है तो आप बॉक्स फिटिंग करने से पहले ही, आप जब गुम्मा का मार्किंग करते हैं ना दीवार में, तभी ही मतलब बॉक्स को ऊपर से बाहर कर लीजिए। बाकी यहाँ पे देखेंगे ये बॉक्स हमारा फिटिंग हो चुका है। अब उसके बगल में भी एक बॉक्स है, क्योंकि ये एरिया जो आठ फीट से ज़्यादा है तो यहाँ पे छोटा सा एक बॉक्स है उसको फिक्स कर देते हैं। यहाँ पे देखेंगे ये स्क्रू हमारा अंदर की तरफ से कुछ इस तरह से लग रहा है, और उसके बाद ये हमारा एल शेप वाला बॉक्स है, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे। ये भी दोस्तों टोटल हमारा एल शेप में किचन है। तो यहाँ पे इस बॉक्स को भी इसकी जगह पे रखेंगे और इसको भी स्क्रू की मदद से फिटिंग करेंगे। तो ये वाला बॉक्स जब भी आप इस तरह से फिट करते हैं तो नीचे की तरफ आप देखेंगे जो रेड वाला लड़का टी शर्ट पहना है वहाँ पे देखेंगे छोटा सा हमने प्लाईवुड लगाया हुआ है। तो प्लाईवुड क्या होता है, दूसरे बॉक्स में इस तरह से लगा देंगे तो जो अपना बॉक्स इसमें रखेंगे तो मतलब उसी ऊपर टिक जाता है। और यहाँ पे देखेंगे भाई आपको मशीन दिखा रहा है, और वो बॉक्स दोस्तों फिटिंग हो चुका है। ये हमारा ओवरहेड बॉक्स है जो हमने मतलब वीडियो के शुरू में आपको बना के दिखाया था, ये वाला बॉक्स है। तो इसका डीप दोस्तों मतलब ऊपर वाले का अठारह इंच है, इसका दोस्तों जो डीप है वो लगभग चौदह इंच के आसपास है। तो यहाँ पे जो ओवरहेड बॉक्स फिटिंग करने के बाद यहाँ पे क्या करेंगे, इसका हाइट चेक कर, मतलब वो लंबा चेक कर लेंगे कि ये बराबर है कि नहीं है, और उसके बाद इसको फाइनल फिटिंग कर देंगे। दोस्तों लॉफ्ट के और लॉफ्ट वाले बॉक्स के और प्लेटफॉर्म के बीच में कम से कम आपको दो फीट जगह जगह रखना ज़रूरी होता है, क्योंकि कोई भी आइटम रहता है अच्छी तरीके से हो जाता है सेटलमेंट। तो आपको कोशिश ये करना है प्लेटफॉर्म और ओवरहेड बॉक्स के बीच में आपको दो फीट का जगह रखना ही चाहिए। तो यहाँ पे दोस्तों आप देखेंगे सारे मतलब जितने भी होल्स हमने किए वो सभी में स्क्रू को फिटिंग कर देते हैं। और ये देखेंगे कुछ इस तरह से बॉक्स फिटिंग हो चुका है। अब इसके साइड में भी एक हमारा बॉक्स है। टोटल हमने तीन बॉक्स बनाया हुआ था, दो को आपस में मतलब जोड़ दिया था और एक को हमने सिंगल रखा था।
तो यहाँ पे इसको भी मतलब इसके जगह पे रख देते हैं और इसको भी फिटिंग कर देते हैं। जैसे कि मैंने बताया आपको, ऊपर वाला हमारा अठारह इंच का है और ये वाला चौदह इंच डीप का है। तो कभी भी जो ओवर हेड बॉक्स होता है वो ज़्यादा डीप का नहीं बनाना चाहिए, उससे होता ही मतलब सर में लगने का चांसेस रहता है, तो चौदह इंच तक बना दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी यहाँ पे देखेंगे दोस्तों ये बन चुका है और राइट साइड में हमारा देखेंगे रोलिंग शटर वाला बॉक्स है और ये हमारा टोटल जो बॉक्सेस फिटिंग का काम है वो दोस्तों कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पे क्या करेंगे दोस्तों, जो ओवरहेड बॉक्स है ना उसके जो सॉरी लेफ्ट वाला जो बॉक्स है उसमें क्या करेंगे, नीचे के तरफ से एक बारह एम एम का एक रेडली सीट फिनिशिंग एक मतलब पैनल लगाएंगे। वो पैनल क्यों लगाएंगे दोस्तों, जो हमारा धार है ना, जो बॉक्स का धार है उससे पौन इंच अंदर लगाएंगे, यानी कि धार से पौन इंच अंदर रखेंगे तो हमको मतलब एज है, मतलब जो कैंसिल हैंडल होता है उसके हिसाब से काम करेंगे। मैं आगे आपको वीडियो में दिखाऊंगा। सबसे पहले मैं इसको फिक्स कर देता हूं। तो ये पैनल आपको पहले ही रेडी करना पड़ेगा, एज बेंडिंग लगा के। अगर एज बेंडिंग लगाते हैं तो एज बेंडिंग लगाइए, और नहीं लगाते हैं तो कुछ लोग क्या कहते हैं एक रैली सीट धार पे चिपका देते हैं। तो पूरा इसको फाइनल फिक्स फिनिशिंग कर दीजिए। उसके बाद इसको अंदर की तरफ से स्क्रू लगा के फिक्स करेंगे तो आपका ये हैंडल का काम करेगा, अभी आपको देखने को मिलेगा। और नीचे की तरफ आपको मतलब एक रैली सीट पेस्ट नहीं करना करना पड़ेगा, बस यही समझो एक रैली सीट हो जाएगा। बाकी यहाँ पे देखेंगे ये हमारा कुछ इस तरह से है, सामने की तरफ से पौन इंच छोटा है, यहाँ पे आप देखेंगे चारों तरफ ये हमारा मतलब इसी तरह से मिल जाएगा। और ये मतलब दरवाज़ा भी इस तरह से खुलेगा तो इस तरह से हो जाएगा। लास्ट में आप देखेंगे तो आपको आइडिया लग जाएगा। और अब उसके बाद दोस्तों क्या करेंगे, इसके अंदर टेंडम फिटिंग करेंगे। दोस्तों मैंने हाल ही में एक वीडियो पोस्ट किया हुआ है जो मतलब एक बॉक्स के अंदर तीन टेंडम बॉक्स कैसे फिटिंग किया जाता है, उसके ऊपर डिटेल में मैंने वीडियो दिया हुआ है। अगर आपने देखा तो अच्छी बात है, नहीं देखा है तो अगर देखना चाहते हो तो देख सकते हैं। मैं उसका वीडियो दोस्तों आपको आई बटन में भी दे दूंगा और लिंक में भी डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप वहां से भी जाके जाके देख सकते हैं। तो सारा डिटेल दोस्तों उसमें दिया हुआ है। बाकी यहाँ पे टोटल हमने छः टेंडम बॉक्स लगाया हुआ है, इसमें दो गाले में हमने टेंडम बॉक्स लगाया हुआ है और बाकी एक में बोतल पुल आउट भी लगाया हुआ है। तो यहाँ पे देखेंगे दोस्तों एक एक करके हम सभी टेंडम बॉक्स को फिटिंग कर देते हैं। उसके बाद इसमें आप यहाँ पे देखेंगे टोटल मैंने जिसमें मैंने बताया था आपको तीन इसमें और तीन इसमें, और यहाँ लास्ट वाले में देखेंगे तो ये बोतल पुल आउट है। इसका वीडियो दोस्तों इसी वीडियो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और आई बटन में दे दूंगा, आप जाके देख सकते हैं। और बाकी दोस्तों फिटिंग का काम हो चुका है। अब इसमें दोस्तों क्या करेंगे, जो प्लाईवुड है वो लगाएंगे। तो इसमें कभी भी आपको लगाना चाहिए, और अगर आपका मतलब दोनों तरफ लेमिनेट फिनिशिंग है तो होता ये है इसके अंदर मतलब बराबर नहीं जाता है, तो कोशिश ये कीजिए उसका थोड़ा थोड़ा सा लेमिनेट आप देखेंगे थोड़ा थोड़ा सा छिला हुआ भी है तो छील देंगे तो उससे होगा ये इसके अंदर बैठ जाता है, क्योंकि अठारह एम सोलह एम से ज़्यादा इसमें जाता नहीं है।
सिक्सटीन
तो लेमिनेट लगाने के बाद थोड़ा सा प्लाईवुड मोटा हो जाता है, तो कोशिश बस ये कीजिए जो मैंने बताया तरीका आप उस तरह से कर सकते हैं। बाकी अगर वो वीडियो मेरा देखेंगे तो मैं गारंटी के साथ कहता हूँ दोस्तों आपको टेंडम बॉक्स लगाने का जो तरीका है एकदम परफेक्ट तरीके से मालूम चल जाएगा। और आप टेंडम बॉक्स लगाएंगे तो थोड़ा भी आउट नहीं होगा और चलने में भी कोई दिक्कत नहीं होगा। बाकी यहाँ पे देखेंगे दोस्तों हमने टेंडम बॉक्स को चला दिया है। अब इसके अंदर डाल के देखेंगे कि ये बराबर मूवमेंट कर रहा है कि कर रहा है कि नहीं। तो यहाँ पे देखेंगे ये बराबर मूवमेंट कर रहा है और इसमें तीन टोटल तीन लगाए हुए हैं। एक को कैटलरी बना देंगे, एक प्लेन रख देंगे, एक थाली के लिए हो जाएगा। यहाँ पे देखेंगे टोटल छः है। और उसके बाद दोस्तों फिटिंग करते हैं रोलिंग शटर।
तो इसका वीडियो दोस्तों मैंने चैनल पे दिया हुआ है, अगर आपने देखा है तो देख, नहीं देखा है तो देख लीजिए, अगर देखा है तो अच्छी बात है। इसका भी दोस्तों लिंक मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ पे से भी जाके देख, देख, देख सकते हैं और आई बटन में भी दे दूंगा, वहाँ से भी जाके देख सकते हैं। तो इसको भी दोस्तों फिटिंग कर देते हैं। पहले रोलिंग शटर फिट करना होता है, उसके बाद साइड का जो मतलब इसका जो राड होता है वो फिट करना होता है, उसी हिसाब से फिट होता है। बहुत ज़्यादा मुश्किल वाला काम नहीं है, आप वीडियो देखेंगे तो आपको अच्छे तरीके से मालूम चल जाएगा, पूरा डिटेल के साथ वीडियो है। तो यहाँ पे मतलब ऊपर का जो कैप है उसको फिक्स कर देते हैं। उसके बाद अपन रोलिंग शटर चेक करते हैं कि बराबर काम कर रहा है कि नहीं। तो यहाँ पे देखेंगे दोस्तों ये जो रोलिंग शटर है बराबर काम कर रहा है। और उसके बाद दोस्तों फिटिंग करेंगे सबसे पहले इसका नीचे का जो है वो डोर, क्योंकि कभी भी जब आप मतलब tandem box का जब तली फेसिया लगाते हैं तो कोशिश ये कीजिए पहले मतलब डोर फिट कर लीजिए, उसके बाद tandem box का फिक्स मोड़ी फिक्स कीजिए तो ज़्यादा बेटर रहता है। दोस्तों ये जो हमारा इंजिस है 135 डिग्री का है। अगर आपको नहीं लगाना आता है तो आप कमेंट करके बताइए, मैं 135 डिग्री का जो इंजिस होता है उसको लगा के वीडियो बना दूंगा, आप उसको वीडियो को देख के लगा पाएंगे। बाकी कोई बहुत बड़ी मुश्किल का काम नहीं है, लेकिन जिस भाई को अगर नहीं आता है तो प्लीज़ एक बार कमेंट में बताइएगा, मैं इसके ऊपर भी डिटेल वीडियो बना दूंगा। बाकी ये हमारा नॉर्मल जीरो करेंट का इंजिस है, तो यहाँ पे देखेंगे इसको फिक्स करते थे। ये हमारा सिंक वाला एरिया है और ये हमारा एक कॉर्नर का है दूसरा, मतलब टोटल इसमें इस किचन में दो कॉर्नर है, क्योंकि ये जो किचन है यल सब लगभग यू शेप में है। तो इसको फिक्स कर देते हैं। उसके बाद नीचे का बचेगा ये दो और दरवाजे, उसको फिक्स कर देते हैं। दोस्तों ये जो किचन है ना बहुत ही प्यारा बना है, अगर आप वीडियो लास्ट तक देखेंगे तो आपको फुल मतलब अच्छा से मतलब देखने को मिलेगा। बाकी यहाँ पे देखेंगे पूरा जो डोर फिक्सिंग का काम वो हमने कंप्लीट कर लिया है यहाँ पे। अब हम क्या करेंगे दोस्तों, जो फेसिया होता है tandem box का वो फिक्स करेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों फेसिया यानी कि मत्था को फिक्स करने के लिए एक ब्रैकेट दिया हुआ रहता है, इसको आपको इसमें लगा के फिक्स करना रहता है। इसको जब लगाएंगे तो उसके अंदर जाके आराम से बैठ जाता है और ये मतलब जो मत्था होता है वो इसमें फिक्स हो जाता है। बाकी यहाँ पे ब्रैकेट को हमने फिक्स कर लिया है और इसको इसके अंदर लगा देते हैं। इसका मैंने डिटेल में सब कुछ दिया हुआ, अगर आपने देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। बाकी यहाँ पे देखेंगे दोस्तों टोटल हमने जितने भी tandem box है सभी को फिक्सिंग कर लिया है। आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे ये हमारा bottle पुल आउट है, ये हमारा टोटल tandem box है। बाकी यहाँ पे कॉर्नर वाला एरिया है जो 135 डिग्री का है, यहाँ पे देखेंगे कॉर्नर वाला है, इसमें magic corner नहीं लगाया हुआ, यह छोटा सा हमने tandem box में ही bottle पुल आउट बनाया हुआ है। और यहाँ पे सिंक वाला एरिया है और ये दूसरा कॉर्नर वाला एरिया है। बाकी ये आपको shutters दिखा दे रहे हैं। और यहाँ पे रोलिंग शटर है जो हमने फिट करके आपको दिखाया। ये हमारा लिफ्ट अप डोर है, इसका मैंने नहीं दिखाया हुआ, लेकिन ये लिफ्ट अप डोर है, टोटल छः लिफ्ट अप डोर लगाया हुआ है। और बाकी ये ऊपर का जो लेफ्ट वाला है उसमें भी shutters लगा कुछ इस तरह से कर दिया है। और जैसे कि मैंने आपको बताया था, नीचे से आप देखेंगे यहाँ पे गैप है और इस तरह से खोलेंगे तो आपको हैंडल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बाकी दोस्तों इस किचन के बारे में जितना मुझे नॉलेज था मैंने सबको आपको बता दिया है। दोस्तों मेरा ये वीडियो, मेरा ये काम करने का स्टाइल, मेरा ये काम कैसा हुआ है नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि मैं काम कैसा किया हूँ, फिनिशिंग है नहीं है। और बाकी अगर मन में कुछ डाउट है तो भी कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा।
और दोस्तों मेरे मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कीजिए, क्योंकि मैं इसी तरह का वीडियो बनाता रहता हूँ। ये हमारा सिंक वाला एरिया है, वाश वॉशिंग वाला एरिया है। यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे मैंने वर्क किया हुआ है। दोस्तों प्लीज़ आप एक इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कर दीजिए। मिलता हूँ दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।